हेई हैं आप सब उमीद करूँगा सबके सब विटन फाइन होगे तो फ्रेंज एक बार फिर से आप लोगा स्वागत है हमारे टेखनीकल वे यूट चैनल में आजकी जो वीडियो है यह लोग के लिए होनेवाली है जो इसक्रिल मैथाड यूज करते हैं या करना चाहते हैं विड्रॉ लेने के लिए तो भाईयों binary option से पैसा कमाया जा सकता है यह तो आप लोगों पता अभी तक चल गया होगा अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं नहीं जुड़े हैं अभी तक आप में previous वीडियो नहीं देखी तो जा के चेक कर सकते हैं दोस्तों binary option से पैसा कमाने के बाद उसे withdraw कैसे करते हैं तो भाई most of the time लोगों के मन में कोशन आता है भाई स्क्रिल एक best method माना जाता है विड्रा के लिए even मैं recommend करता हूँ अगर आप विज़ा कार्ड में जाते हो तो वहाँ आपका पैसा आता है वो आता है refund status में refund status का मतलब होता है आपको जो bank है वो refund करता है Walmart करके एक जो organization है एक company है वो आपको आपका पैसा bank में refund करती है तो आपके bank से आपके account में refund status में पैसा आता है तो जितना amount आप डालते हो अपने brokers में उतना ही amount आपको maximum आपको वापस मल सकता है उसे जादा अगर आप amount जीत लेते हो या earn कर लेते हो तो आपको क्या गरना है भाई उस amount को निकालने के लिए आपको wallet यूज़ करने पड़ेगे आप network यूज़ कर सकते हो स्क्रिल यूज़ कर सकते हो simple और आसान भाषा में अगर मैं आपको समझाओ तो भाईया बात ये है कि अगर आप $100 इंवेस्ट करते हो अपने विज़ा कार्ट से या master कार्ट से किसी भी ब्रोकर में तो भाईया जब आप उसे withdraw लेंगे तो आप उसमें $100 तक का maximum withdraw ले सकते हैं आप जाएंगे $110 का withdraw लेने में लेना है तो भाईया लेना पड़ेगा आपको किसी एक wallet की through तो wallet बात करते हैं सबसे पहले आज बात करते हैं skrill में अगर आप skrill से रिपाउसिट करते हो withdraw लेना चाहते हो तो भाईया प्रॉब्लम क्या आती है सबसे पहले problem आती है कि skrill verification की तो भाईया verify कर लो अपने skrill को एक permanent address आपका मांगता है वहाँ पे वो देखिया verify कर लो एक ID proof आपको upload करना होता है कुछ दिन का process होता है एक दो दिन का आपका account जो है verify हो जाता है आपको email address और अपना phone number भी verify वहाँ पे करना ज़रूरी होता है that's it bank account end कर लोगे आप अपना वहाँ पे उसके बाद का process क्या है जब आप withdraw लेते हो तो एक swift code आपसे वहाँ से मांगा जाता है या एक और भी code है आपसे वह मांग सकते हैं तो आप अपने bank के पास जा देऊ अपने bank के पास जाओगे बोलेगे कि सर हमारे account में हम जब withdraw लेने जाते है still के सुरू तो एक code हम से मांगा जाता है what is that code हमारे पास हो नहीं है तो आप क्या हमें वो code provide कर सकते हैं लेकिन आपका branch manager उस time में क्या कहता है आपका branch manager आप से कहता है कि भाईया हमारे पास तो इस तरह की का कोई code available नहीं है इस branch के लिए अगर आपका account किसी और branch में होता तो definitely वहां के लिए हमारे पास code है बट आपके account के लिए इस branch के लिए हमारे पास code नहीं है यह बहुत सादा time देखा गया है और बहुत सादा queries इस से regarding मेरे पास आती है तो भाईया solution क्या है इसका तो जाना है अपने bank में सबसे पहले दूसरी चीज यार एक important notice में पहले बताना चाहूँआ हो यह कि लोगों के मन में डर रहता है घबरात होती है कि अगर वो bank में जाएंगे regarding these kind of queries तो आपको कोई कुछ बोलेगा तो नहीं पैसा कहा से आ रहा है क्यूं आ रहा है आप gambling कर रहे हो या वो तो भाईया ऐसा कुछ है नहीं होता है कोई आप से कुछ नहीं बोलने वाला जाके वहाँ पे बिल्कुर truth बताओ सच्चा ही बताओ आपको कोई कुछ नहीं कहेगा अगर आप amount withdraw लेते हो thousand dollars, two thousand dollars, three thousand dollars तो एक small inquiry आप पे होती है inquiry in the sense आपको bank जाके एक branch का जो manager होता है overall GM जो रहता है उनको जाके एक letter लिखके देना पड़ता है कुछ नहीं छोटा सा एक formality है उस पे जाके आपको sign करने होते हैं बस वो फिर आपकी जो amount है वो process कर देते हैं account में, that's it, कोई यहां पे बड़ी deal नहीं है छोटा सा प्रोसेसर, simple सा प्रोसेसर भही है, इसको complicated मत बनाओ दूसरी चीज यार वो जो code है ना वो पहले आप चेक करो कि आपकी जो branch है उसे में वो code available है या नहीं तो भही अगर वो code आपके अकाउंट आपके जो branch है तो वो कोई code certified नहीं करता मन्नाब वो code क्या होता है अगर आपको बाहर से कोई पैसा आता है तो उसको बोड़ी है currency exchange code तो आपको वो currency exchange rate होता है वो decide करता है आपका branch तो अगर आपके पास वो code नहीं है आपके branch के पास तो भाईया फिर skrill को use करने से पहले आप सोचो आप अपने ऐसे bank को use करो जिसके पास वो code हुआ क्योंकि अगर आप वहाँ पर deposit तो कर लोगे लेकिन जब withdraw करने के time पर problem जरूर आएंगी उस time पर आप तो जो कि भाईया पैसे तो मैंने deposit कर दिया लेकिन withdraw क्यों नहीं आरा मेरे account में क्या हो skrill fraud कर रहा है बिल्कुल नहीं क्या हो bank fraud कर रहा है बिल्कुल नहीं ये चीजें जो हो रही है ये एक procedure है तो हमें proper procedure है उसको follow करना है तो भाईया इस skill के अलावा कोई भी अगर आप deposit method यूज करते हो withdraw method यूज करते हो इसकी वीडियो भी मैं आगे लेकर आने माला हूँ लेकिन ये problem बहुत ज़ादा बढ़ रही थी एक virus की तरह है तो मुझे लगा इसका निवारण करना बहुत ज़ादा ज़रूरी है और मैंने किया इस वीडियो में उम्मीद करता हूँ comment करके मुझे ज़रूर बताएगा कि और को issue रहता है या नहीं पर अगर वीडियो अच्छी लगी तो या अच्छा सा comment कर दे ना भीया ठीक है और एक और चीज़ चैनल में बिल्कुल नए हो लाइप नहीं किया अभी तक वीडियो को तो भीया लाइप कर दो और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जाओ यार क्योंकि आ